Hey guys, जय हिंद, welcome to Vanicademy, जिसका कि मोटो है aim for excellence. Welcome to this video of daily news analysis. Today is sixteenth of June twenty twenty first. चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले important announcement जो कि डेली हम डिस्कस करते हैं personal mentorship के बारे में। उसके बाद किस क्या क्या चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी Prelims की प्रिपरेशन, then mains के आंसर राइटिंग, then all ये हमने पहले भी डिस्कस किया है कि किस तरह से आपको हेल्प प्रोवाइड की जाएगी और आपका जो टारगेट है वहाँ तक आपको अचीव करने में लास्ट मोमेंट तक आपकी जो हेल्प है वो आपकी की जाएगी। अलग अलग तरह के सेशंस होंगे, काउंसलिंग सेशंस होंगे। Then एक ह्यूज डिस्काउंट आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है 40%, वो आपको तभी मिल सकता है अगर आप कोड यूज़ करते हैं VMDNA। सिर्फ ये कोड यूज़ करने पे आपको जो है 40% डिस्काउंट मिल सकता है। Please share it with your friends. जो 10,000 का फीस स्ट्रक्चर था वो आपके लिए 6,000 अभी है। एंड उसके बाद आप फॉर्म भर सकते हैं। अब फॉर्म का जो लिंक है that is given in the description box. Along with that आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर भी है, WhatsApp कॉन्टैक्ट है, ऑफिशियल Vanicademy का जो कॉन्टैक्ट है वहाँ पे आप कॉल कर सकते हो, WhatsApp पे अपना मैसेज ड्रॉप कर सकते हो and surely within 24 hours you will get the reply from there. Let's start with important news. ये हमने The Hindu से ये न्यूज़ ली है। Twitter appoints interim chief compliance officer for India. जैसे कि आपको पता है कि गवर्नमेंट और जो जितने भी ज़्यादातर गवर्नमेंट ने जो नए रूल्स बनाए थे, नए IT rules बनाए थे, उसके बिहाफ पे जो उनको जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं या सोशल मीडिया साइट्स जो हैं उनको एक इंटरिम चीफ कंप्लायंस ऑफिसर एक बनाना था। और जो फेसबुक और पहले इवन कि ट्विटर ने और फेसबुक ने पहले मना किया था, और फेसबुक ने तो लास्ट मोमेंट पे आके, फेसबुक WhatsApp ने लास्ट मोमेंट पे आके और आ, फिर आ, केस फाइल किया था सुप्रीम कोर्ट के अंदर दोबारा से। अभी जो है ट्विटर ने यहाँ पे अपडेट है कि ट्विटर ने अपॉइंट कर दिया है interim chief compliance officer for India. अभी इंटरिम है, अब फाइनल अभी सिलेक्शन जो होनी अभी बाकी है। Then unequal distribution of vaccines hit states hits states immunization immunization drive. States की जो इम्यूनाइजेशन ड्राइव है दैट वो हिट हुई है अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन से। जैसे कि वैसे तो इक्वालिटी uh, का कंसेप्ट हम फॉलो करते हैं, लेकिन यहाँ पे इक्विटी जो है that is also equality कि जिस स्टेट को ज़्यादा ज़रूरत है ज़्यादा प्रोवाइड करनी चाहिए। यहाँ पे केसेस ज़्यादा हैं पॉपुलेशन के हिसाब से, लेकिन यहाँ पे न्यूज़ है कि अनइक्वल जो डिस्ट्रीब्यूशन है उससे स्टेट्स का जो इम्यूनाइजेशन ड्राइव है वो हिट हुई है। अभी देखते हैं कि किस तरह से गवर्नमेंट जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट्स किस तरह से मिलके इसे जो है मैनेज करती हैं। Then inflation business news है ये। इन्फ्लेशन जो महंगाई है बढ़ी है in bond yield, rupee hits 1 month low.
रूपी का जो प्राइस है दैट और, और जो नीचे गिरा है, रॉयटर्स के अंदर ये न्यूज़ था और The Hindu ने कवर किया है। Then Israel Gaza violence erupt, दोबारा से ये इरप्ट हुआ है for the first time since end of last month's fighting. पहले सीज फायर हो चुका था, अब दोबारा से ये जो वायलेंस है यहाँ पे इरप्ट हुआ है। Then high court underlines UAPA misuse, ending the year long detention of three students activist जो थे booked by Delhi police under the UAPA anti-terror law. The Delhi High Court granted them bail on Tuesday, saying, It seems that uh, in its anxiety to suppress dissent in the mind of state, the line between the constitutionally granted right, line between the constitutionally granted right to protest and terrorist activity seems to uh, seems to be getting somewhat blurred. Blur हो चुकी है ये। If the mindset gains traction, it would be a sad day for democracy. Natasha Narwal, uh, De, uh, Devangana uh, Kalita and Asif uh, Iqbal Tanha were arrested in May 2020 uh, for their alleged role in Delhi riots conspiracy case and were later booked under the UAPA. Uh, while Narwal and uh, Kalita are in Tihar jail, Tanha is uh, out on two day, uh, two week sorry यहाँ पे two week interim custody bail to take his examinations. Then next है uh, एक इंटरनेशनल न्यूज़ है, China denounces NATO statement defence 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 policy. पहले देखो नेटो जो है आपको इसकी फुल फॉर्म पता होना चाहिए, North Atlantic Treaty Organization. North Atlantic Treaty Organization ये ओनली मिलिट्री अलायंस है और इसका जो आर्टिकल फाइव है, आर्टिकल फाइव आपको पता होगा, और सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूटर इसके अंदर नेटो के अंदर यूएसए है। और आपको पता है कि जो डोनाल्ड ट्रंप जो प्रीवियस प्रेसिडेंट थे, फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, उन्होंने कहा था कि हम इसमें बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर हैं और उसका कुछ फ़ायदा तो अभी है नहीं, क्योंकि ये this was made just to counter the USSR that जो स्टेलिन के साथ साथ यूएसएसआर uh, का जो फॉल हुआ इन 1991, उसके बाद दोबारा से जो सक्सेसर स्टेट थी रशिया, जिसका अभी इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं है, USSR was a super power and Russia is not that much influential. और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने अभी रिसेंटली बोला था, पिछले कुछ आ, साल साल की बात है, तो उन्होंने बोला था कि हम इससे क्विट कर रहे हैं, लेकिन दोबारा से वहाँ पे नए प्रेसिडेंट की जब इलेक्शंस हुई, प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस हुए, तो जो बाइडन ने अभी दोबारा से बोला है, दोबारा से इसके अपडेट्स आ रहे हैं। और अभी रिसेंटली क्या हुआ कि जी सेवन मीट के साथ साथ जो नेटो के मेंबर्स जो मिले और उन्होंने ये कहा कि जैसे कुछ कंट्रीज़ थी उनको उनकी डिफेंस के लिए, जैसे कि टर्की है, then Canada है और एक और कंट्री जिसके बारे में बात किया जा किया जा रहा था, और ये आर्टिकल फाइव जो कहता है कि अगर इनकी जितने भी थर्टी थर्टी प्लस जो कंट्रीज़ हैं, अगर एक के ऊपर भी कुछ दिक्कत आती, कोई प्रॉब्लम आती है या कोई बाहर से कोई कंट्री अटैक करती है, तो ये जो है उस एक कंट्री की, एक कंट्री को बचाने के लिए या उसे प्रोटेक्ट करने के लिए जितने भी मेंबर्स हैं थर्टी प्लस वो जो मेंबर कंट्रीज हैं सारे उस एनिमी के जो खिलाफ है वो हो जाएंगे। और ये बेसिकली नेटो जो बना था that was basically against the USSR, USSR को काउंटर करने के लिए। और यहाँ पे चाइना रोल के अंदर इसलिए है क्योंकि चाइना को नेटो के जो मेंबर्स हैं उन्होंने कहा है कि चाइना एक बिगेस्ट थ्रेट है, आज बिगेस्ट ग्लोबल थ्रेट है एक, और चाइना ने इसे काउंटर किया है, काउंटर स्टेटमेंट दी है कि जो नेटो ने स्टेटमेंट दी है that is not right, और चाइना अपने आप को बचाने के लिए, अपनी डिफेंस को, अपनी डिफेंस को बढ़ाने के लिए, यहाँ पे सिक्योरिटी चैलेंज के लिए आ, कुछ भी अगर उसे कदम उठाने पड़े तो वो उठाएगा, ये उन्होंने फॉर्मली कहा है। The new Delta variant found in India can escape antibodies. ये जो हमने लास्ट न्यूज़ ली है, excuse me, sorry, this news is from Indian Express and this news is also from Indian Express and this is from Down to Earth जो मैगजीन है। एंड इन्होंने बोला है यहाँ पे डेल्टा जो डेल्टा प्लस जो वेरिएंट है इंडिया के अंदर जो अभी मिला है वो एंटीबॉडीज़ को एस्केप कर सकता है, यानी कि mutation delta plus variant can render vaccine and treatment ineffective हो सकता है कि जो वैक्सीन यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हो सकता है कि उसका इतना इम्पैक्ट या बॉडी के ऊपर एंटीबॉडीज़ जो हैं वो इतने असरदार ना हों। Then PM to deliver keynote address at the fifth edition of Viva Tech. Viva Tech जो है एक largest digital and startup events हैं यूरोप के अंदर, हेल्ड इन पेरिस जो फ्रांस की कैपिटल है। एवरी ईयर सिंस दो टू थाउजेंड सिक्सटीन से लेके अभी तक it is jointly organized by Publicis Group, a prominent advertising and marketing uh, conglomerate, and Les Echos, a leading French media group. It brings together the stakeholders in technology, innovation, and startup ecosystem and includes exhibitions, awards, panel discussions, and startup contests. The fifth edition of the VivaTech is scheduled to be held between 16 to 19 June और यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जो हमारे श्री नरेंद्र मोदी हैं वो डिलीवर करेंगे अपना जो एड्रेस है, keynote address at the fifth edition of the Viva Tech on 16 June 2021 at around 4 PM, यानी कि आज के दिन। The Prime Minister has been invited as the chief guest of honour to deliver the keynote address at the Viva Tech 2021। और इसके अंदर जो प्रोमिनेंट स्पीकर्स होंगे वो मिस्टर इमानुएल मैक्रोन हैं जो कि प्रेसिडेंट है फ्रांस के, then mister Pedro Sanchez, then Prime Minister of Spain है जो मिनिस्टर और MPs from various European countries. Then event will also witness participation of corporate leaders like Mister Tim Cook, CEO जो हैं एप्पल के, then mark Zuckerberg जो चेयरमैन और सीईओ हैं फेसबुक के, then Mister Brad Smith, president Microsoft among others. ये कुछ पर्सनालिटीज़ हैं जो इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगी। और यूरोप की एक ज-, ये डिजिटल और स्टार्टअप इवेंट्स हैं जो कि यूरोप के अंदर होते हैं। 2016 से ये स्टार्ट हुए थे। और हमारी कंट्री को लेके क्या इम्पैक्ट इस पे पड़ेगा वो, अ, हमें आने वाले दिनों के अंदर, अ, पता चलेगा इसका, क्योंकि, अ, यूरोपियन यूनियन के साथ भी हमारे, अ, क्या रिलेशंस हैं या बाकी देशों के साथ क्या रिलेशंस हैं, इस तरह के, अ, जो टेक्निकल जो हमारी, अ, स्ट्रेटजीज या पार्टनरशिप हैं वो, अ, किस तरह से इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, ये सारे, अ, जो ग्रुपिंग्स होती हैं ये हमें इसके बारे में पता होना चाहिए। Then D T E impact, new new software to, uh, keep fishing vessels away from Gahirmath, Gahirmath. Odisha High Court had order the installation of software GPS उस पर लगाया जाए ट्रॉलर्स जो होते हैं to track the vessel movements from taking cognizance of D T E story about, about olive ridley जो टर्टल्स रहते हैं dying in large numbers in that area. The Fisheries Department of Odisha had started installing a software in the global positioning systems of all mechanized fishing vessels to prevent them from entering Gahirmath Marine Sanctuary. Gahirmath जो है एक मैरीन सेंचुरी है और ऑलिव रिडले, रिडले जो टर्टल्स हैं उनके लिए काफ़ी फेमस है। चलिए आपको एक क्वेश्चन बताना है कि जो ऑलिव रिडले टर्टल है उसका आईयूसीएन के अंदर क्या स्टेटस है। एंड मानस रंजन साहो जो है the additional director of fisheries department said his team installed geo coordinate software in the GPS of 90 fishing, uh, 90 fishing trawlers recently as a part of first phase. All one, 1742 mechanized fishing vessels of the state, including 559 trawlers in Paradip fishing harbor near the sanctuary, would be fitted with GPS, which had the software soon, uh, he added. आप आगे, uh, यहाँ पे देख सकते हो the sanctuary in, uh, Kendrapara district. कहाँ पे है ये सेंचुरी? केंद्रपारा डिस्ट्रिक्ट के अंदर is the world largest, uh, rookery of sea turtles. Then Odisha High Court had directed the state government on March 16, 2021 to install the geo coordinates of the sanctuaries, a boundary in GPS system of all fishing boats to track their movements. The country's action followed, uh, followed a Feb-, uh, February 4 report in Down to Earth that 800 olive turtles had died, uh, since January this year due to the negligence of the state's forest and fisheries department. The court took suo motu cognizance of suo motu होता है कि खुद उन्होंने, अ, इन, ये, अ, मुद्दा उठाया है या खुद उन्होंने इस, अ, इसको ध्यान में रखा है किसी के कहने के, अ, बिना। Then of the report February 23 and registered a case. It constituted a three-member panel. February 2020, uh, February 26 comprising and Karthik uh, Shankar, a sea turtle researcher of the Indian Institute of Science in Bengaluru, Sushant Ananda, Director of Environment of the State Forest Administration and Advocate Mohit Agarwal. Uh, और ये पैनल के बारे में आप देख सकते हो यहाँ पे। Then Gahirmath जो है lies within the park boundaries. Then Gahirmath was declared a marine sanctuary, इसकी हिस्ट्री के बारे में 1997 के अंदर, to protect olive ridleys. A dash added Dash added, uh, added due to the non uh, demarcation of the no, no fishing zone in Gahirmath, then forest and coast guard official used to arrest many fishermen each year on charges of fishing in the sanctuary. Most of these uh, entries were made uh, inadvertently by fishermen as the sanctuary was not demarcated. Now we hope fishermen will not enter the sanctuary. Uh, please subscribe to this channel and also press the bell icon. और uh, ये जितना हम uh, कोशिश करते हैं uh, क्योंकि ये आपको फ्री कंटेंट जो प्रोवाइड करके दे रहा है ये यूट्यूब चैनल, ये हम तभी कर सकते हैं आपकी सपोर्ट के बिना। We can't grow, we can't reach to that number of people, या वो स्टूडेंट्स तक हम नहीं पहुंच सकते जो कि कोचिंग की या इंस्टीट्यूट्स की फ़ीस जो नहीं आप अवेल कर सकते इतना, और उनके लिए एक अफोर्डेबल एजुकेशन या uh, सही टाइम के ऊपर वहाँ तक उन तक पहुंचाना, ये चीज़ें ये तभी हो सकता है अगर you people will support. और personal mentorship program के बारे में तो आपको पता ही होगा कि जैसे हमने शुरू में भी डिस्कस किया था, और ये जो प्रोग्राम है इनिशिएटिव लिया गया था Vanicademy के द्वारा, you can also support this. और जो बच्चे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं या जो बच्चे इसको Join कर, करना चाहते हैं, प्लीज़ Join इट। और अगर आप ये कोड यूज़ कर, करते हैं VMDNA, तो आपको एक डिस्काउंट मिलेगा 40% का, huge discount you will get over. And जो 10,000 का प्राइस है वो रह के uh, बस 6,000 रह जाएगा, और आप इसे Join कर सकते हैं। और अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इसका जो लिंक है फॉर्म, आप वहाँ पे भर सकते हैं। इसके बारे में आपको मैंने शुरुआत के अंदर भी बताया था कि क्या क्या चीज़ें रहती हैं, जैसे Prelims के लिए, मेंस के लिए, then आपका आंसर राइटिंग कैसे आपको करनी है, then आपको क्या क्या चीज़ें वहाँ पे करनी है। आप पीछे video को बैक करके भी देख सकते हैं स्टार्टिंग में। और जितने भी स्टूडेंट्स इसके साथ नए जुड़े हैं, welcome to this channel, welcome to Vanicademy. और इसका फेसबुक का लिंक जो पेज का है वो भी आपको प्रोवाइड किया गया है। हर एक हर एक तरह का जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के साथ जो Vanicademy का जुड़ाव है वहाँ पे आप Join कर सकते हो। उसको भी फेसबुक है चाहे इंस्टाग्राम है, आप फॉलो कर सकते हो। Then इसकी एक ऑफिशियल वेबसाइट भी है जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिलेगी। WhatsApp का कॉन्टैक्ट है या आप ऑफिशियली ऑफिशियल नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। And with in twenty four hours जो आपकी क्वेरीज हैं you will get the reply of that. और ये सा, uh, जितने भी हैं ये सारी चीज़ें, जितने भी इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं जो, और जल्दी ही हम सी सेट के बारे में भी जो 2020 के अंदर, अ, 2021 के अंदर जो एग्ज़ाम होगा आपका, सी सेट के अंदर जो क्वेश्चंस आएंगे या सी सेट आपको कैसे कवर करना है उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा। विद इन 2-3 डेज़, अ, जो, अ, कंटेंट है वो तैयार हो चुका है। Within 2-3 days you will get, uh, that videos also. Kindly support us and, uh, please subscribe to our channel Vanicademy. Thank you for watching this session. Have a nice day. Thank you.